अम्बिट का पाक सिवीलाइन मुरादबाद में रवीवार को रास्टी ये बाली का दिवस के उपलक्ष में रेविलुशन किलब के दुआरा कलपना चावला सम्मान समारों का आयोजन किया गया कारिकरम में मुखे अतिती लीबशी का नगर सहायक आयोक्त विस्ष अतिती छेतरिय परिवाहन अधिकारी शिरीमती छवी चोहान एवं सियो कोतवाली शिरीमती इंदू रही सभी अतितियों का किलप की पदादीकारियों एवं सदस्यों ने जिनमें अध्यक्ष कंचन चुहान एवं उपाध्यक्ष अलकाराज ने पुष्प्यों गुच्छ देकर एवं माला पहना कर स्वागत किया कलपना चावला समान समारों में सांस्कृतिक कारिकरम में प्रस्तुती हिंदू मोडल इंटर कॉलिज की चात्राओं द्वारा की गई जिसमें दर्शकों की तालिया खोब बटोरी कारिकरम की मुख्य वक्ता के रूप में अलकाराज ने कहा कि रेविलेशन कलप का उदेशे गरीब बेटियों को शिक्षित करना और जो बेटिया किनी परिस्तिती बस आगे शिक्षा नहीं ले पा रही उन बेटियों को आर्थिक मदद देकर शिक्षा की मुख्यदारा से जो पर रेविलेशन के लपके सभी सदस्व को प्रमाण पत्र जिसमें शिरीमती अनीता गौतम किरनलता शिरीमती शशी सिंग शिरीमती आशू पूर्व पाशा शिरीमती कवीता उपस्तित रही यहां प्यागिती के रुपे यहां पे आपने हैं आमनतु किया सही बताओं तो कुछ साल पहले तक यह राष्ट की बाली का रिवास जैसे ही को जीज सुनने में नहीं आगी नीं क्यूकि हम लोग इसे सुभजर चुबे हैं जिसमें आज लिए बच्ची आ हैं जैसे ऐसे अच्छा ये लग रहा है कि जैसे हम आगे वेसित देश की शेड़ी में आ रहे हैं या उसके लिए पसरित थो रहे हैं कंष्ट्न वार्पन हो रहा है कि बालिक के यह है राशचिव बालिका दिवस कैसे आयोजने करना चाहिए जिसमें उन नहीं हो पैजित और उन सुट्रिया समखे एक दिन दिया जाएं सब्सक्राइब नारी सशक्ती करने लेकिन राक्षी वालिका दिवस मनाने की हमें आवशक्ता क्यों पर रही है यह सोचने वाले बंचे इन बच्छीयों का में हम अभी बाद को करने इसमें हम महिलाएं भी आएंगे और पुरुष भी आएंगे यहां को अपस्ते हैं आज हमारे रेवल्यूशन प्लब के द्वारा रास्ट्य वालिका दिवस को मनाया जा रहा है और इस कार्यक्रम में हमारी मुख्य अथिती दीवशिखा माम उपनगर आयूक और आटियो छवी माम को बुला करके हमने जो गरीब बच्चियां हैं जिनने बहुत मुश्किलों से अपने विश्म परिस्थितियों में 10 पास किया है 2018-19 का उनको हमने सम्भानिक कराया है इससे हमारा उदेश्य है कि हम जितनी भी गरीब परिवार की बच्चियां हैं जो पढ़ना चाहती है अप पढ़ नहीं पाती है उनको हम हर तरीके से उनकी शिक्षा के उनकी आर्थी परिस्थितियों को हम पूरा कर सके और जो भी मुरादाबाद के अंदर क्योंकि हम दूर तक तो नहीं पहुंच सकते अभी हमें अभी समय लगेगा लेकि मुरादाबाद में कोई भी गरीब बच्चियां हैं वो हमें संपर्क करके आर्थी परिस्थिती और शिक्षा के हेतु मदल ले सकती है इस फ्रोग्राम से मैं संदेश देना चाहूंगी कि मेरे भारत की कोई भी नारी कोई भी बालिका कोई भी बच्ची अशक्षित ना रहे हैं आर्टर कर वो हमें वो हमें भी आर शिक्षा रहे हैं